नमस्कार जन्द सरोकार मंच टोंच के इसाहित्ति कारिक्रम में आज हमारे साथ मौजूद हैं हिंदी की सुपरचित कवित्री विभा वर्मा वाची विभा वर्मा वाची का नाम हिंदी कविता में नारी कविता की धारा में सुपरचित है काफी लंबे समय से ये कविताइं लिख रही हैं और जारखंड के रांची सहर में ये वरतमान समय में रह रही हैं और अक्सर युरोप की आत्राप पर भी रहती हैं क्योंकि इनके परिवार की लोग वरतमान में युरोप में भी रह रहे हैं तो यहां भी उनका आना जाना जिरंतर लगा रहता है और विभाजी इस समय एम्स्टर्डम में मौजूद हैं जनसरोकार मंच के इस कारिक्रम में हमारे अनरोध पर व अपने व्यस्ट समय के बीच इन्होंने कुछ समय काविपाठ के लिए और सहितिक वारतमाब के लिए निकाला है और आज हम सब के बीच आई हैं विभाज वर्मा वाची जी आपका सादर नमस्कार इस कारिक्रम में आपका स्वागत है जुस्कार आजी जी आप कारिक्रम में मौजूद हैं आप हम लोगों को बताईए कि करता लेखन की सुरुवात आपके जिमन में कब हुई आपका रुजहान कायम हुआ और कहां आपका बच्पन वीता स्कूलिंग हुई और यह सब घर-पडिवार के बारे में सिक्षा लिप्छा के बारे में शुरू में यह से बातें जो हैं आप थोड़ा हम लोगों को बताएं आपने बारे में नमस्कार मैं वीभा बर्मा वाची राची जारकंट से हूं लेकि दिनों त्राम्स्रम में हूं जैसा कि राजी जुई ने बताया तो मैं आपका थार्दी कर बिंदन करती हूं साहिते जगत में अपने कदम जमाते हुए आप सभी को नमस्कार करती हूं मैंने अपने जीवन काल में पहले तो मैं जब छोटी थी तब थोड़ा लिखा करती थी लेकि उन दिनों थोड़ा पढ़ाई के दौर में पतानी चलता था कि मैं कब लिखती और कब उसको अपना पचार पचार कभी तो उतना साधन तो था नहीं और ज्यादा कर लिखती जो चीज लिखती थी जैसे कहानी है कवीता है तो उनको मैं दुस्रे को भी दिखा पाती थी क्लास 6 मैं पढ़ती थी तब शुरू की थी और अपने सख्यों के संग ही रहती थी घर में भी उतना नहीं था तो मैं नहीं दिखा पाती थी और लिखती थी लिखती थी लेकि जब कॉलेज में आई को प्र तो अफिर देशेंग बू लिकिन लिखना छोड़ दी, उसके बाद फिर शादी हो गई, इसके बाद फिर अपने घर में आ गई, घर ग्रेस्ती में जूट गई, इसके बाद फिर अमारा लिखना छोटी गया था, बहुत दिनों के बाद पिर जब इधर लिखना शुरू कि करोना काल आया तो ज्यादा पकड़ लिया क्योंकि उन दिनों घर में थी और तब अपनी अपनी परिस्ति जितने जीमेदारियों से सब मुक्त हो चुकी थी तो घर में बैठकर लगा कि कुछ तो करना ही चाहिए, उसके पहले मैं कुछ सामाजी कारे करती थी, मैं अपने जीवन काल में अध्यापिका स से लेकर सामाज सिवा तक काई घुमिकाय निवाई। मैं जहारकण प्रदेश में हूँ, अत्ताउम्र मैंने परिवार पालन के लिए अपनी सामाज से वी संस्था, छमता, अपनी सामाज से भी संस्था की चमतास जहारकण में महिलाओं के लिए रोजगार उत्पन काफी, रोजगार उत्पन में काफी किया था उनके साथ में उसके बाद मैं अपने बेटे बहुँ और पौत्रों के साथ जीवन्यापन करने लगी करोना काल की महामारी में परिवार से दूर लॉकडाउन के बीच में मन में भाव ब्याक्त करते हुए साहिते जगत से साथ साथकार अपनापन सालगने लगा स्वथा लिखने की रुची रोज पकड़े लगी अपने परिवार इभू सक्षियों के प्रोषाहँ से एक के बाद एक बिवे साहिते पड़लों के साथ सानित द्य होता गया साहिते पडल से मुझे उपनाम भी मिला जिससे मुझे बहुत ही चार सो से जादा प्रमान पत्र मुझे मिले. तो फिर जिन्गी चलती रही चलती रही और लिखना जारी है भी भी. आप Facebook की लोग का प्रिय कवित्रीयों में हैं और आप निरंतर पर पेस्बुक पर अपनी कविताएं लिखती रही हैं और आपने हम लोगों को आपनी बारे में बताया वो बहुत अच्छा लगा कि आपने बालेकाल से ही कवितालेखन के संस्कार आपके भीतर रहे और आपने रंतर लिखती रहीं सिर्जमसील रहीं और आप उन कभियों के वारे में ही पताएं जिनको आपने समय सेना पर पढ़ा, चाहे बबाले काल में, पढ़ी गई कविताये कहानिया हों, या आगे आपने हिंदी और फिर अन्य भासाओं के सहीतिकारों को पढ़ा, सहीतिसी जो प्रेम आपका रहा है, तो उन सब के वारे म पढ़ें के परेंचन की कहानिया बहुत पढ़ती थी, आपने से बहुत लोग आसे हैं जिनकी पढ़केbemi लिए अचह लगता है। बाबू राम इनके बहुत अच्छी लगते थे उनकी कविताय उनका गज़ा बहुत ही अच्छा लगता था तो बहुत सारे नाम है मैं किर्किन का नाम लूँ नहीं मेरा आसे ये था कि कुछ ऐसे कवी और उनकी रचना है जो आपके मन प्रांग पर अमिटर रूप में पढ़ी जो चीजें जो अंकित रहीं चाहे वो कोई कविता हो या कहानी हो और कोई कुस्तफ हो तो ऐसे ही लोग जो होते हैं प्रियलेखक कहे जाते हैं मेरा आसे कु जैसा कि आपने बताया है वैसी कुछ और भी लेकों का नाम है तो महादेवी बर्मा की मैं नीर भरी डुक्स की बदली उसको बहुत बहुत बदोस पर हम लोग स्वाट दे कर भी गाना गाया है उस पर डांस भी कर दे कर दो तो तमाम जो महिलाएं हैं वो प्रिये लगती है क्योंकि उनमें जो राग विराग है नारी जीवन का बहुत ही आत्मिक सैली में और प्रकट हुआ है सच्चाई उसमें समाई हुई है और और भी लेकों कभियों को आपने पढ़ा उनके बारे में भी आप बताएं तक पाठी किये था का आधान प्रदान हो सुरताओं के ओक स slightest जानी है मुझे बहुत अच्छे लगए थी एउनदीन उन दिनों नहीं का पूर नाम ता रामु की का उनकrik पढ़ा करती ते उसको भी बहुत अच्छा लगएं के प्रेंच शीतर की तो कि तो सभी को जैसे पताईए सभी उनके बहुत परहें परें नहें हैं और उनक परियास को पढ़ें गोधान है उनका इस विभाजी से हम लोगों ने उनके प्रियलेखों के बारे में जाना और महादेवीजी के अलावा अब हम लोग इनसे राची शहर के बारे में जानना चाहेंगे कि राची सहर में कभसे ये रह रही हैं और इस सहर का जो साहथिक प्रिवेश है वे इनको कैसा प्रतीत होता है बीच में लंडे समय तक दंगलोर में भी रही और आजकल तो राची में ही रही है और बात दार्चीत के दौरान इन्होंने मुझे बताया था है कि अक्सर मेरा इरोप आना जाना रहता है क्योंकि मेरे परिवार के लोग जो हैं बच्चे सब तो वो अब यहां हैं तो उनसे मिलने के लिए अक्सर में यहां आती जाती रहती हैं लेकिन रांची का अपग्रेह तो रांची सहर के बारें बताईए बहुत किसम्दर सहर है और कापी लोग वहां लिखने पढ़ने वाली लोग सब हैं तो इक कई देखके कई कवित्रियां वहां हैं आपकी परस्तिती रही है उनके बीच में इस सहर के वारें पढ़ा बताईए कब यहां आई और करशे रह हजारी बाग सेंट लंबस कॉले सेंब लिखन किया पोस ग्राजवेट भी राची इनवर्सिटी से वही से ही किया और उसके बाद कुछ मुजिक के ओर भी रुजाओ था तो मैं मुजिक के ओर भी थी तो प्रयाग संगी संभीती है अलाहबाद महां से मैंने अपना प्रभा कर किया उसके बाद कुछ तबल्ह भी सिर्खती थी कुछ लाइख मुजिक भी करती थी ती उस पर मैंने डिग्री भी लिया कही कही गोल्ड भेडलिस्क भी थी तो इस तरह से वहां उसके बाद शादी हो गई राची आ गई राची सथा बैंगलोर जही पाएज साल उधर ज वे अमस्टम आई राची है राची तो बहुत सुन्दर शहर है राची में हम लोग किसी बीच में अपने साहलियों के साथ में एक वारी एक हमारी सहली एक है वो वो तुस्तक बीबोचन के लिए गई तो वहां साहिते ओदे पटल है वहां पर उसकी वड़से गई वहां पर कि वह मुगोँ में णिटी ऐसंदी उसके बाद महिला का में सारी का भूशन थी जड़ी उसके बदे डिरे पहुपतल मेरी वहां मिले लगा और लीखने का बनिया रहा राची जिल्म करते रहे है और लिखती गई हम लोग फचल से सराना हुआ हर जगाbstम लोग पहु छलता तो हम लोग जाते जाकर, वहाँ पर सभी से मिलने लगे, तो इस तरह से हमारे साहित्य जड़नी स्टार्ट हुआ है, शुरू हुआ वही से शुरू किये, उसके बाद तो अभी आगे बढ़ते ही जा रहे हैं, आप हजारी बाग में भी रही है, हजारी बाग बहुत एक प्रस और उनका काफी समय हाँ वेतित हुआ, राम कथा के मरमग की माने जाते हैं वो, और बरतमान समय में भी भारत के आजावर वगरा जैसे लेखक हजारी बाग में ही रह कर लिखते रहे, पर राची तो एक बहुत प्रसिद्ध सहर है, और बहुत सारे लेखकों का नाम इससे ज हैं सनّा चाहेंगे, आप कुछ कवीताये वगरा, अब आप समयें और आप से जारिस है कि आप कुछ अची पईपटाये अपनी जो हैं, आपकी तमाम कवीताये पठनिया हैं लेकिन उनमे जो आपको प्री हैं, जो कवीताएं तो उनको सुनाएं अग मैं सबसे पहले जार्कंड के बारे ही कविता अपनी सुनाती हूँ, क्योंकि जार्कंड के बारे आप देखे कि यहाँ पे क्या-क्या है, जै जार्कंड, हरित भूमी है धरापर हमारा जार्कंड प्रदेश न्यारा, जंगल पर्वत से अच्छादित सुन्दर एक पिटारा, कंकड में कुदरत का करिश्मा खुब दिखाई देता है, जर्नों का संगीत जर्जर सा मधुर निनाद करता है, गुझे जै जार्कंड का नारा, सबका हो यहां गुजारा, हमारा जार्कंड प्रदेश न्यारा, आदम संस्क्रिती वाले सब भोले भाले लोग, विर्सा मुंडा के अन्याई, जंगल बन, जल जमीन वाले लोग, यहां पर जंगल बहुत है और ज्यादा लोग तो जमीन पर ही ज्यादा गुज़र बसर करते हैं, जंगल बन, जल जमीन वाले लोग, पथर से फॉला दी, संकट को सदा जेल, दूर भगाने वाले लोग, यही तो हमारा जार्कंड प्रदेश के हैं लोग, स्वण रेखा, खरकई, बराकर, कोयल और दामोदर न दियां, यहां की छोटी-छोटी परवत उम्र बताती सदियां, अलग-अलग राज्य का सपना देखने वाले, जैपाल सी मुंड़ा, इस धर्ती पर जद्मे भगवान विर्सा मुंड़ा, ओद्योगीक छेत्र कला, साहित्य संस्कृती से अलग प्याचान, यहां है खनीच, खानों का भंडार, हरित प्रदेश जार्कंड की हैशान, खेल रत्न से भरा पड़ा, प्रदेश का कोना कोना, सभी छेत्रों से भरे पड़े हैं, लोहा, कोईला और सोच, बाबा बोला बंडारी, बैशनाद धाम, और मा छिड मस्तिका का मंदीर है, जिनके शप्ती है अपरमपरा, अपरमपर, जार्कंड प्रदेश है, यही है प्य बीर हुए हैं जैसे सिंधु कानू, तिलक माजी और अलबटिक का, सभी खनीच पाये जाते यहां अनोखा राजे जार्कंड है हम सब का, एक बहुत ही सुंध्रम्नी प्राकर्तिक सौंदरिका प्रदेश है और यह आदिवासी बहुल राजज्य है, पहले जिहार का ही हिस्सा था यह राज्य, लेकिन यहां पर फिर एक सुतंत्र encourage भारति संग के रूप में भी धार्कंड सामने आया, और जारखंड के बारे में ये कहा जा सकता है कि इस राज्य की संस्कृति इतनी प्रमपरागत है, जाती संस्कृति की प्रमपरागत्ता यहां दिखाई देती है लोग की जीवन में, तो फिर आधमिक जीवन संस्कृति की छाया में भी यह सहर उतना ही ज्यादा रोज ढलता जीता हुआ ये दिखाई देता है दोनों चीज़ें एक साथ दिखाई देती हैं और सुन्दर नदियों और साल सख्वा के जंगल हैं वो सब धारखंड को अपनी एक बहुत पिस्ष्ट पहचान देते हैं और अपनी ये धारखंड जो है ये विभा बर्मा जी की इतरह से मात् भूमी है क्योंकि यहां पर इनका जन्न हुआ है जारखंड एक बहुत ही वहां सही सुनता है वहां के परिएसने माहौल में जो दूसरे राज्यों में आप देखेंगे कि कुछ विवाद उभरते हैं कभी कभी नुर निवासी और बाहर से आहिए लोगों को लेकर भी बहुत ज़्यदा थी पतना से धर्खंड की तो रांची को फिरेकलग प्रसाशनी केंद्र बनाया गया सारा भारत एक है राजी जो है वो प्रसाशनी को लेकर बनाये गया है और धर्खंड बहुत सुन्दर राज्य है वहां पर बहुत सारे शैलानी आते हैं भूमने के लिए ये विर्शा मुंडा की भूमी है रांची तो हम लोग बहुत खुस हैं विभाजी आपसे कि आपने परिवेश करकरती जन जीवन खोले कर इतरह से मात्री भूमी के बारे में भारत भूमी के बारे में हम वो आपने एक बहुती सुन्दर करदा सुनाई है क्योंकि धर में अंग्रेज अपना पैर पसार रहे थे तो उस समय भी हाँ धारखंड की सपूत ने ये नारा दिया था और दिगूओं को दिगूओं को पहचानने की बात नहोंने कही थी अपने समधाय की लोग के साथ जो उनका संबल था तीर लंदनुस उसको लेकर के में एक बहुत परी लड़ाई लड़ी थी और संघर्स जो जन है धारखंड के तो उनका अस्वरन करते हुए विभा वर्मा जी ने जो कवता हम लोग को सुनाई है वो इनकी समधना और इनकी अन्भूतियों के विस्तार के बारे में उसकी सघंता के बारे में उसके जीवनतता के बारे में हमें इससे पता चलता है और हम लोग इंसे और दूसरी कविता को सुनना चाहेंगे आपसे मुझारिस है नारी तुम केवल सद्धा हो लिख दिया पंक्तियों में क्योंकि दानिक के प्रतितों लिखा बहुत जा रहा लेकिन चल तो कुछ भी नहीं रहा है। निभाने वाली मया है, रंग्रूप की परवा नहीं सिर्फ आभास है, नारी पित्वी से निकली छाया है, फिर भी गेहू की तरह चक्की पर पीश्ती रही, पतनी, मा, बेटी, दोस्त बंचलती रही, हर रिस्तों को दिल से निभाया है, फिर भी नारी तुम केवल सद्धा हो कहकर आज भी जलाया है हम शक्ति के आवलंबन थे रिस्तों के खातिर हुए कमजोर, फिर भी कहा नारी तुम सद्धा हो मचाया शोर, नारी ने सभी की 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 है पूजा, हर धर्म को अपने रिस्तों से सवा रहा है, इस प्यार समर्पन पूजा से नारी पतीता, वो मुजोर कलाया है, इस प्यार समर्पन पूजा से नारी पतीता, वो मुजोर कलाया है, मरने तक नारी ने हर धर्म दिल से निभाया है, फिर भी जल बिर मचली बन, जीती रही, अंतकाल तक तली गई, नारी तुम केवल सद्धा हो, कहकर छलती रही, नारी तुम केवल सद्धा हो, कहकर छलती रही, बहुत सुन्दर, नारी जो है, जो है, उधर्ति पर जीवन की स्रोथ है, और वो संस्कृति की निर्मात्री है, और उसका मन प्रान, हम सब का मन प्रान बने, और हम लोग उसका सम्मान करें, ये प्यविता का मूल स्वर रहा ह है, और आज एक संकट से भी नारी जो है, बुजर्ति भी दिखाई दे रही है समाज में, इस तरी अपराद के मामले जो है, नारी से जुड़े जो अपराद समाज में निरंतर बटते जा रहे हैं, तो हमारे समाज में जो ये कलंक पैदा हो रहा है, कायम हो रहा है, तो उसक प्रति भी हमें निरंतर आत्मबोध से जुड़ना होगा और नारी जो है वो सर्वस्व है लोगों के लिए इसको हम लोग समझें और आपकी कर्मिता जो है वो उसमें आपने नारी को धर्ती के समान बताया है जागतपस्या की वो प्रतिमूर्ती है तो बहुत अच्छा लगा विभा बर्मा जी की करताओं में बहुत ही सुंदर्ता से हमारे जीवन के तमाम सब जो संदर्भ हैं युड़े विभाव नारी मन के सहज राग विराग समिंग में प्रकट होते हैं और बैंगलॉर में भी आप रही हैं बैंगलॉर बहुत सुंदर सहर है आरत का लंबे समय करनाटक के प्रदेश में आपको रहते हुए और कंदर समाज जो है उस समाज की और संस्कृति की जो अंगूंज समृति के रूप में आपके मन में वहां से दूर होने के बाद भी रस्पंदित करती है आपके मन प्रांद को अंदर भासी लोग सब जो है उसके बारे में कुछ बताईए जी मैं मैं बागलोर गई थी जब असी में 2080 में 80 से 86 7 तक नहीं तो उन दिनों मेरे बच्चे चोटे चोटे थे सब कुछ हुआ ही पे हुए एक चोटे लेकर गई थी तीन बच्चे है मेरे तो मेरे हजबन उसे नहां में पोस्टेट थे तो हम ज्यादा तर करनड लोगी थे तो हम लोगो कुछ प्रोग्राम करना थे बच्चे लिए करनड के लिए वो मारी फ्रेंड कर शिखाए तो मैं करनड की बुक लाई बुक भी पढ़ी करनड सीखी करनड सीखते के बाद उनका अपना एक जो अपना उनकी एक शंस्कृती थी उ लेकिन करनड तब सीखी था करनड बहुत अच्छा लगता था क्योंकि सांस्कृत से बहुत जुड़ा हूए उसमें तो इसलिए करनड बहुत फ्रेंटली बोलती थी अभी तो बिल्कोली भूल गई कुछ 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 वर्ड जब देखने से पता चलता है तो पड़ भी नह कामों में यहिं पाते है को तो ऐसे करके मारा महा पर चलता रहा कुछ श्कूल स्कूल में तो मिम हमें कुछ नहीं करती ति घर में ही थी और अपनी घर के कामों में रहती थी बस बचे बहुत छुड़ चुटे थे कोई दो साल के हैं कोई देड़ साल के इस तरह से थे तो ऐसे मारा महा का सफ़र खतम हुआ कि बहुत दूरी थी जर से आना जाना भी मुश्किल होता था उन दिनों अभी तो बहुत साधन हो गया तब तो ज्यादा था नहीं तो फिर नड़ भाशा में लेकि भी ती अभी बिल्कुल ही शरु कुछ कभीताह एक-दो लिखी थी तो अभी मेरे पास तो यहां पे नहीं है तो तो बैंगलवर में लिखी गई कोई कभीता अगर आपको याद हो तो आप सुनाएं कोई कभ़ी दो आपने लिखिए हो भी अभी मेर या और केवताई आप समाएं हां मैं एक बात बताना भूल गही थी मैंने अपने मेरी भूक भी एक निकले है तो एक कावे अरून मेरे भूक कावे अरून जी ये विभा वर्मा बाची जी कावे संद्रह है कावे अरून तो बहुत थी तो मैं इसे से आपको सुनाई तो मैं इसे से आपको सुनाई जी गुस्ति को सुनाती हूं बिन कहानी ब्याथ जवानी बिन कहानी ब्याथ जवानी जिन्दगी के हर लह में छुपाई है एक कहानी बिन उसके जीवन न बढ़े न आये जवानी बच्पन बीता जवानी बीती फिर आया बुढ़ापा वह जवानी बिन कहानी ब्याथ जवानी जीवन जीना था उतार चड़ाव का आलम था जीवन जीना था उतार चड़ाव का आलम था जवानी का माजरा था रात दिन जागा था रात गुजरी यादों में सुबत दिल ताजा नजर आया कलियों के गुलाबी याद सी ख्वाब में छाई बह जवानी बिन कहानी बैर्थ जवानी बीते कल याद कर जवानी रात भर रोया याद कुछ आई परचाई साथ साथ आया जहां हम छोड़ आये थे कभी यादों की परचाई वही से शुरू हुआ कहानी बिती गई जवानी यव जवानी बिन कहानी बैर्थ जवानी अपनी कहानी खुद लिखें जवानी बैर्थ नहो यह जवानी बैर्थ जवानी बैर्थ जवानी बैर्थ जवानी यह मैंने भी दो लिखें थी समर्तियों के सारे और व्यादों के आएने में विभाजी की कविताएं जो हैं वो जीवन की बहुत सारी बाते हैं तो अपने आत्मी संसपरसों में उन्साब आतों को इंदी करवता हैं तो मिटती हैं और यह करवता इनकी बहुत पसंद आई है सबको मुझे को और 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 वह करवता शुमाईए असफलता है असफल होने से कभी ज़्यादा दुखी नहीं होना चाहिए असफलता अनुभाव देती है अगर आप कभी गिरते तो गिरकर उठते भी तो इसी पर मैंने कुछ लिखा है असफलता अनुभाव देती है जिन्दगी के खोए हर अनुभाव का सार होता है जिन्दगी के खोए हर अनुभाव का सार होता है कटिन परिश्रम सफलता का आधार होता है कोशिश से आस्मान जमी पर उतार ले अथक प्रयास से सफलता की स्योड़ी बढ़ा ले होसले की उड़ानों ने सदा किस्मत चूमी है पस्त होसले के पास असफलता खूमी है लक्ष पर जिसने साहस के निशाने सादे सफलता उनसे मिलने का करते हैं वादे या कहें असफलता अनुभाव देती है कहते हैं विपत्ती जब आए कायर ही हिल जाए शुर्मा कभी न बिच्वित हो धहरे कभी न खोते बिग्न बाधा गले लगाते उफ नहीं कभी करते बातों की एक बात सफलता अनुभाव देती है कोशिस करने वाले को हलका दिशा दिखता अर्जुन ने तीर साथ बंजर में जल भर लेता है जो आज जीवन से बुझा बुझा से रहता है कल फॉलादी बन जाए हिम्मत राहे सदा बना लेता क्योंकि असफलता अनुभाव देती है चीटी पाहर चड़ जाती है गिर कर उठ जाती है सफलता का मूल भी वही जो गिरे वही उठे नाम शोहरत कदम चु में सफलता पाने के लिए हिम्मत ना हारे असफलता अनुभाव देती है कहते हैं गिर कर उठने वाले इतिहास रचते हैं एक दिन अपने आप खुनर की चादर सिल्ध दिलते हैं किसमत को कोशने वाले जमी ही देखते रहते हैं क्योंकि असफलता अनुभाव देती है बहुत संदर जीवन की कथा कहा गया है कविता को कविता को जीवन की कथा कहा गया है और आज के दौर में जो कविता हैं लिखी जा रही है उनमें जो चोटे-चोटे जो यथार्थ हैं हमारे जीवन के तो वो फिर बहुत बड़ी बातों का संकेत कविता में करते हैं उन्दिक अन्वास पर आप जब गौर करेंगे आज के जीवन का जो तनाव है आज के जीवन का जो भागदार है और उसके बीच में जो हम लोगों का संघर्स है तो वो सब कविता का सबसे महत्तुपन्द विसा बनता चला जाता है और यहीं पर हमारी जीव जीविसा है वो कविता के भीतर प्रकट होती है और विभाव बर्माजी की कविताएं जो है नारी जीवन की जो उर्जा है जो उसकी शक्ति है जो नारी की जीविसा है तो उसके अयामों को बहुत ही सजीवता से उद्धगाटित करती है और इनकी कविता का ये प्रमुक्तत्व है और इस कविता से ये बात बहुत अच्छी तरह से सामने आती है और मैं चाहता हो कि अपनी इस एलिम में इस भाव भंगेमा में जो और दूसरी कविताएं भी इन्हों ने ल कुछी से भरी रहें जिन्दगानी नहीं रहे कोई अग्यानी खुशी से भरी रहे जिन्दगानी, नहीं रहे कोई अज्ञानी, सो समझ कर बोले बानी, तभी मान दिलाती मृदु बानी, दहकती लरस्ती जिन्दगी में कोई न करे बैमानी, खुशीओं सी बरक्ती चास्नी मिठास भरे निकले बानी, पर यारो मीठी बानी बोलना आसान नहीं, जिसे आती हो वो कला दुनिया में महान वही, सो समझ कर बोले बानी, कभी न रहे अज्ञानी, आखों की पल के दिदार को तरसे, मीठी बानी से चास्नी टपके, मानों की पहचान बढ़ाए, मीठी सी बानी उसकी, मीठी बानी दिदार कराती उसके आच्रन की कहानी, मीठी बानी दिदार कराती उसके आच्रन की कहानी, सदैव बोले मीठी बानी, नहीं रहे कोई अज्ञानी, सदैव बोले कोई न रहे अज्ञानी, बानी बोले सो समझकर, मानसिक चोट न करे किसी पर, शब्दों से लगी मानसिक चोट, जीवन में हो जाए बिसपोट, इसलिए यारों, बानी से मीठी चासनी घोड, नियंत्रन में भाशा बोल, सम्मान से नाता जोड, तभी मिले मीठी बानी, रहे न कोई अज्ञानी, जीवन में यदि चाहिए, दुनिया में मानसमान, भाशा में घोले मीठी चासनी, दिखा दे अपनी पहचान, भाशा में घोले मीठी चासनी, दिखा दे अपनी पहचान, मुख से निकली बानी और कमान से निकला तीर, कभी वापस नहीं होता, मुख से निकली बानी और कमान से निकला तीर, कभी वापस नहीं होता, इसलिए ज्ञानी जन कहते, सदा सोच समझ कर निकाले बानी, नहीं रहे कोई अज्ञानी, इसलिए ज्ञानी कहते, सदा सोच समझ कर निकाले बानी, नहीं रहे कोई अज्ञानी, मीठी चासनी घोल सदा, ले संत जनों का ज्ञान, मीठी चासनी घोल सदा, ले संतों का ज्ञान, हर मुश्किल आसान हो, मुख से निकली मीठी बान, कुटिल वानी न मुख में रहे, ऐसा हो संग्यान, मीठी चासनी घोल कर जग में बना ले पहचान, कुटिल वानी न मुख में ऐसा हो संग्यान, मीठी चासनी घोल कर जग में बना ले पहचान, तभी मृदू वानी मान दिलाती है, तभी मृदू वानी दिलाती है, धन्यवाद. घृण ज्यान की बातें ॏ seminar-जिपता की बातें संस्कृति की बातें वो कविता का बहुत वो मूल स्वर रहा है अब सर्दी के राम चरित्मानस में पुछी दास भी जो है हमें निती की बातें वो बताते चलते हैं और अधिकाल में रहीम ने, कबीर ने सबने निती की बातें बताई हैं तो जीवन को जितना एक कवी समझता है उसके अधार्त को अपनी कवीता का विसे द्यू बनाता है और कवीत्री के रूप में इभाजी ने भी अपनी इस कवीता में वानिक्स के बारे में हमें बताया है और नारी के रूप में, माता के रूप में इन्होंने जो जिस विसे को उठाया है जो बाते हैं इन्होंने कही हैं तो वो सबको हिर्द्यंगम करनी चाहिए उसको गौड से उसको सुनना चाहिए और उसको समझना चाहिए बहुत अच्छा लगा आपकी कविताओं में बहुत भाव भंगिमा सैली इसकी वीवित्ता देखने को मिलती है अक्सर कविता जो है मु लुद्धता है रचना वैविध्य चिल्पगत वैविध्य यह आपकी कविताओं में है और इसलिए आपकी कविताओं में बहुत पठ्टमी है है अम लोगों को सुनने में बहुत अच्छा लग रहा है और आपका जो काविशंग्रा है कावियारुम आज आप लेकरके भी हैं और हम लोग इसको मंगवा करके भी पढ़ेंगे आपकी संद्रह को तो अभी तो आज काविशंद्या ही है यह और आप अस्टोडियों में मंत्रित हैं आपने हम लोगों को समय दिया है एक बहुत दूर हैं आप एमस्टर्टम में हैं तो बीच में थोरा सा इरोग के बा रहा है निदर लेंड में तुमें क्या संद्रता दिखाई दे रही है और बरसात के बाद अब उहां कैसा प्राक्रतिक परिवेस है इसके बारें बताईए अभी तो यूरॉप में ठंड बहुत ज्यादा हो गया माइनस पर टेंप्रेचर जा रहा है भी तो और कल यहां पर भारतिये बहुत हैं तो भारतिये परिवेस में कल महां ले था विपावली में आया जा रहा तो कलम लोग गये वहां तो बहुत करीब 18,000 हिंदुस्तानी वहां थे पब्लिक आई भी थी 18,000 हिंदुस्तानी थे सुची कितने बड़ी संख्या में यहां पर लोग रहते हैं औ और हिंदी गाना चल रहा था सारे इपना इंडियन खाना जितने अंग्रेज भी आई वे थे वो भी इंडियन खाना को पसंद कर रहे हैं चना बतूरा तपाव भाजी सारे लोग खा रहे हैं और धूमबची भी ए बॉली वुड के सौंग चल रहे थे गाना हो रहा था और एक गाना मैंने भी वहां भुषपुरी सुना दिया क्योंकि हमारे बेटे कुछ प्रेंट्स थे तो चाहर थे तो बहुत हंगामा हो गया थोड़ा अपने यह में होली से मिलता जुलता एक गाना गादी थी तो अच्छा लगा कि भारतिये यहां पर हैं और सभी एक दुस्त इंडियन भारती अग्रेस में ही थे बहुत लोग साड़ी पहन की भी तो बहुत अच्छा लग रहा था कि हां हमारे अपने देश का इतना सम्मान है बाहर में भी वर्मा जी ने हम लोगों को एमस्टरडम के बारे में बताया कि बहुत सुंदर मौसम है वहां और काफी में यहां अवो कत्ब अमेरिका गई थी तो उस तरह में ट्यूलिप्स गार्डेन का बहुत अच्छा यहां पे गार्डेन पूरा दर चला है असान से बहुत भारी भी आते लोग देखने के लिए तूलिप के फूल नो है बहुत ही सुंदर होते हैं और हिंदी के कभी पंकस अश्चा सुद्धा इसमें उन्हें ट्यूलिप के फूलों की सुंदर्ता का बढ़नन क्या है तो विभाजी जो है वो तूलिप के फूलों को देख रही है और अच्छा लग रहा है वह सुंदर मौसम है तो इरोक वगरा के बारे में पी कभी आपने लिखी हो याम्रिका के अब देखे वारे में कोई करप्ता लिखी हो आपने तो सुनाया है तो जिवन के अन्भुतियों का एक अभी दिखे दिपावली का मौसम तो कल की ये भी चलो इके दिपावली पर में आपको करप्ता सुनाएं बहुत प्रासंगी क्विशा है तो दिपावली के बारे कुछ है थोड़ा अलगी हाटकर लिखी सुनाते हो दीप जोती नमस्तुते जीप जोती परम जोती दीप जोती जरार्दना एक दीप भगवान के समझे प्राजवली कर सुख शांती समदिद्धी अंतरमंद से मांगते है एक दीप जलाएं भगवान के सामने जरूर चलो हटकर आज एक नया जोत जलाते हैं दीप के लौ प्रजवलित कर आशा की जोत जगमगाते हैं एक दीप की जोती बुझकर भी रौशन करने को है तयार जलकर तम हर ले खुशियां आ जाए हर घर बार वह दीप जो बुझा बेशक पर जोती उसकी है बरकरार इन अंतर मन के गलियारों में छुप बैठा है बन किरदार चलो एक बार फिर से आशा की दीप जला जग से तम मिटाते हैं छोड तमस पावस के गहरे पूनम का चांद बुलाते हैं जल्ती लौ से स्वाट से परमाट का शंकनाद बजाते हैं सिक अतीत की नादानियों से सुक बर्तमान बनाते हैं चलो आज हट कर एक नया जोड जलाते हैं एक दिन की दिवाली नहीं दिवाली की जगमग सदा के लिए जग में लानी है उदास चेहरे के मन के तमस मिटा चेहरे पर मुसकान लोटानी है छोड़कर गीले शिक्वे मीठी बानी सब पर बरसानी है मा लक्ष्मी की कृपा करे घर घर में एकल नहीं सांजी खुशी मनानी है चलो आज हट कर नया जोड चलाते हैं धन दात्री लक्ष्मी को हम धन दे कर बहलाते हैं अगर आज हर दिन अगर आज हम हर दिन दीपों में सने भर दे बुझ रही किसी की जीवन जोती लौख खुशी से बन आनन्दित कर दे जात पाच से उपर उठकर मानो जोड चलाते रहें चलो आज हट कर नया जोड चलाते हैं जी हाँ बहुत सुंदर लगा दीपावली के बारे में जो अकविता आपने लिखी है दीपावली के साथ धर्ती पर और खासतर से हमारे देश में एक जीवन की एक नई शुरुआत होती है तो दीपावली जो है अधर्म के नास का संदेश देती है हमें देता है ये समय ये तेवहार हमें और इभावर्मा जी ने अपनी स्क्रिक्ता में यही बात हम लोगों को कही है नया जोद कि हम लोग नया जोद गलाएं जीवन की नई पहल करें और जो अंधेरा है अमावस का जो अंधेरा है वह दीपावली की रोशनी में खत्म हो जाए तो कवित्री की जो ये कामना है वो हम सब की कामना है और विपावली के अउसर पर विभावर्मा जी ने सब को बढ़ाई जी आज तो सभी सुरताओं की ओर से दर्सकों की ओर से जंसरोकार मंच्टों की ओर से विभावर्मा जी आपको भी दिपावली की बढ़ाई आज धंते आप कवतायं जंतर सुना रही हैं और एक बहुती स्वंदर भाहॉल समा बन गया है कार्यक्रम में तरह यह व्जुण के लिप बिशल्य हैं और कर्फ़ाइं आप अपनी सुनाएं जारी रखें करताओं को सुनाना कर्फ़ाइं और की और कुछ तीरता हैं आप देखें और उन देव सबको जगाते हैं, तो उसी पर एक सुनिए कि सभी जाग जाए और अपने कारे में कैसे मज़गूल होते हैं. मुझे जगाते मेरे देव इस जग में न कोई दूजा पूजती हूँ तुझे तुझे साब कोई नहीं मुझे जगा दे मेरे दे तुझे साब कोई नहीं मुझे जगा दे मेरे दे स्वर्णिम सुहाना हो सबेरा तेरा गुण गातीरं स्वर्णिम सुहाना हो सबेरा तेरा गुण गातीरं इस जग में न कोई दोचा पूजती हूं तुझे आने आ तुफान आए तेरा सहारा हो मुझे शुल पग में न चुभे मुझे जगाते पेर दे चुल पग में न चुभे मुझे जगाते मेरे मवर जाल गेरे हमें बचाये डूबती नई आ मुझे जगाते मेरे दे दे न कर आने में मुझे जगाते मेरे दे दे न कर आने में अंबर से अर्मान हुचा तुझे पे है बेशास मेरा अंबर से अर्मान हुचा तुझे पे है बेशास मेरा तेरा आना जान मुहना शीस पग तेरे रखू तेरा आना जान मुहना शीस पग तेरे दरू इस जग में न कोई दो जा उजती हूं तुझे मुझे जगा दे मेर दे बाव से पार करा मुझे बाव से पार करा मुझे दन्यबाद भग्मान पर आस्था सभी को रखनी इस्वर के प्रति वो इतनी सुंदरता से इतनी मधूरता से प्रेम प्रगट हुआ है कि ऐसा लगता है कि जैसे कवित्री ने बहुती सच्चा भाव प्रगट किया हो और अभी अभी हूत कर जिम आपने कर दिया है सभी लोगों के मन को अपने मधूर कंट से और सच्चे भाव जो आपके हरदय के हैं इस असीम प्रेम जो है आपके मन का इस्वर के प्रति और ये प्रेम हम सब के हरदय में कायम रहे उस इस्वर के परती जिस ने हम लोगों को ये सुख सवभाग पराप्त बर्दान किया है और वो सुख सवभाग जो है वो जीवन का जो वरदान है जिसको हम लोग कभी भी उसकी करपा से लोग दिरतर उसको अपने जीवन में बनाए रखते हैं परती पर और वो सबसे बड़ा प्रेम है इस वर का इस वर के उस प्रेम वो पाकर के ही सायद आपने इतनी परे प्रेम को अपनी करता नहीं